इकाइयों की प्रणाली के दो प्रकार हैं। देखो भाई, इकाइयों के दो प्रकार होते हैं, वो कौन कौन से होते हैं? एक होता है मौलिक और एक होता है व्युत्पन्न। मौलिक से जो राशि प्राप्त होता है उसे व्युत्पन्न राशि कहते हैं, ये आपको पता होगा। यही दो प्रणाली होते हैं, ठीक है। Option number C is right. Next question की बात करते हैं, इनमें से मूलभूत इकाई कौन कौन से हैं? तो इनमें से मूलभूत इकाई जो है वो लंबाई होता है, एक होता है द्रव्यमान, एक होता है समय, ठीक है। इसी के आधार पर सभी चीज़ निकालते हैं, ठीक है, लंबाई और द्रव्यमान और समय, ठीक है। Option number B is right. Next question की बात करते हैं, एम के एस प्रणाली में एम अक्षर क्या दर्शाता है? देखिए इसका pdf आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। ये बोल रहा है कि एम के एस प्रणाली में एम अक्षर क्या दर्शाता है? देखो भाई, एम जो है मीटर दर्शाता है, ठीक है, मीटर। के से हम बता दे रहे हैं किलोग्राम, एस से होता है सेकेंड। एम के एस का फुल फॉर्म होता है, एम के एस का फुल फॉर्म क्या होता है दोस्तों? मीटर किलोग्राम सेकेंड, ठीक है। एम का पूछ रहा है तो ये मीटर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करता है, चार नंबर बोला कि एक इंच में कितने मिलीमीटर होता है? तो एक इंच में पच्चीस दशमलव चार मिलीमीटर यानी एम एम, ठीक है, एम एम को मिलीमीटर बोलते हैं, ठीक है, पच्चीस दशमलव चार, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, पांचवा नंबर बोल रहा है कि बारह अठारह छः और छत्तीस का एलसीएम क्या होगा? देखो बारह अठारह छः और छत्तीस का एलसीएम क्या होगा? यदि आप सॉल्व नहीं कर रहे हैं तो देखिए आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा इसका सॉल्यूशन, तो इसका आंसर क्या होगा? छत्तीस, ठीक है। एलसीएम निकालने पर क्या आ रहा है? छत्तीस। Option number C is right. Next question की बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है? अठारह बयालीस और चौबीस का एचसीएफ क्या होगा? अठारह बयालीस और चौबीस का एचसीएफ होगा छः। देखिए आपका सोल्यूशन आपको मिल जाएगा स्क्रीन पर, देखिए ये जो दिख रहा है इस, इस तरह एचसीएफ निकालते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, सातवां नंबर, दिए गए मिश्रित भिन्न में से अनुचित भिन्न कौन सी है? देखो अनुचित भिन्न जो होता है वो बावन बटे सात, ये अनुचित भिन्न है, इसका कोई वैल्यू नहीं होता है, अनुचित भिन्न कहते हैं, ठीक है। Option A is right. Next question की बात करते हैं, बोला आठवां क्या बोला है? बोला कि जीरो दशमलव जीरो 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 छः पाँच नौ दशमलव भिन्न को साधारण भिन्न में बदले। देखिए साधारण भिन्न में बदलने के लिए क्या करते हैं हम लोग, क्या करते हैं, जो ऊपर राशि है और उसके बाद जो पॉइंट के बाद जो बनता है वो एक हज़ार, मतलब कि वन जीरो जीरो जितना पॉइंट के बाद होता है उतना जीरो होता है। देखिए इसमें देखिएगा, ये मान लो एक दो तीन टू जीरो है, फिर उसके बाद तीन डिजिट मतलब छः, छः एक के बाद छः शून्य जितना होगा वही आंसर होगा। तो होगा छः पाँच नौ बटे एक के बाद छः जीरो, एक दो तीन चार पाँच छः, तो छः किसमें है? Option number D.
Option number D. Next question बोल क्या रहा है, नौवां नंबर बोला कि तीन बटे चार प्लस दो बटे पाँच माइनस पाँच बटे बीस को सॉल्व कीजिए। देखिए इसका सोल्यूशन आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, इस तरह सॉल्व होगा। इसका आंसर कितना आएगा, इसका आंसर आएगा दोस्तों बी, नौ बटे दस। Option number B is right. Next question की बात करते हैं। देखिए कोई कोई क्वेश्चन इसमें गलत है। देखिए दसवां नंबर की गलत क्वेश्चन दिया हुआ है। यहाँ बोला है बीस माइनस इकतीस, यहाँ माइनस इकतीस नहीं होगा, ध्यान दीजिएगा। यहाँ क्या होगा, बीस बटे इकतीस होगा। फिर उसके बाद दिया भागा पंद्रह बटे बासठ। ऐसे सवाल को, ये सवाल जो है गलत है, ये ध्यान रखिएगा। इसका सोल्यूशन आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा। देखिए इस तरह सॉल्व होगा। ये जो है पंद्रह बटे इकतीस है गुणा, और जो भागा है वो गुणा में हो जाएगा तो बासठ ऊपर हो जाएगा, पंद्रह नीचे। इसे सॉल्व करने पर क्या आएगा, option number D is right, दो सही दो बटे तीन। ऑप्शन नंबर दो सही दो बटे तीन, option number D right. Next question की बात करते हैं। बोला कि जीरो दशमलव जीरो जीरो तीन गुणा जीरो दशमलव पाँच का गुणनफल क्या होगा। तो ये सिंपल है, इसमें गुणा करना है। गुणा करने पर क्या आता है, option number B is right, zero दशमलव zero zero one five, answer is right. Next question की बात करते हैं। बारह नंबर क्या बोल रहा है, सरल कीजिए। देखो सत्रह दशमलव चार नौ गुणे पाँच दशमलव दो बटे छः बटे पाँच को सिंपली सॉल्व करना है। ये आसान सवाल है, ये सॉल्व करने पाएगा तेरह दशमलव नौ नौ, आंसर ये क्या है, तेरह दशमलव नौ नौ, option number D is right. Next question की बात करते हैं तेरह नंबर। यदि किसी 225 मीटर लंबे तांबे के तार को 900 बराबर भागों में बांटा जाए तो प्रत्येक भाग की लंबाई कितना होगा। ये क्वेश्चन बहुत अच्छा सवाल है दोस्तों, ऐसे क्वेश्चन पूछते हैं। देखिए स्क्रीन पर इसका सोल्यूशन आपको दिख रहा होगा। तो इसका आंसर क्या आ रहा है, जीरो दशमलव दो पाँच, जीरो दशमलव दो पाँच आएगा मीटर इसका आंसर। यदि हम 225 मीटर लंबे तार को हम 900 बराबर भागों में बांटते हैं तो कितना आंसर आएगा, जीरो दशमलव दो पाँच मीटर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। बोला है कि पाँच सौ उनतीस का वर्गमूल क्या होगा। ये देखो वर्गमूल सिंपल है, वर्गमूल निकालना। तो पाँच सौ उनतीस का वर्गमूल यदि आप निकालते हो तो आएगा तेईस। तेईस का वर्ग वर्ग वर्गमूल कितना होता है, पाँच सौ उनतीस। ठीक है, स्क्वायर रूट की बात कर रहा है, स्क्वायर रूट की बात कर रहा है। यहाँ पे देखो पंद्रह नंबर क्या बोल रहा है, what is the square of zero दशमलव जीरो वन। देखो यहाँ पर क्वेश्चन थोड़ा मिस्टेक दिया है, यहाँ पर वर्गमूल बोल दिया है, लेकिन यहाँ पर क्या बोला है, स्क्वायर। स्क्वायर अलग होता है, वर्गमूल अलग होता है। ठीक है, स्क्वायर अलग होता है, वर्गमूल अल, अलग होता है दोस्तों। ठीक है, स्क्वायर मतलब जीरो दशमलव जीरो वन का स्क्वायर बोल रहा है। ठीक है, स्क्वायर सिंपली करने को बोल रहा है, और हिंदी में दे दिया है वर्गमूल, इससे थोड़ा गलत हो गया, तो आप इंग्लिश में ज़्यादा फोकस कीजिएगा। तो what is the square of zero दशमलव जीरो वन, तो इसका क्या होगा, पंद्रह का यदि हम सॉल्व करेंगे तो जीरो दशमलव जीरो जीरो zero one, option number B zero दशमलव zero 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 one is right, ठीक है, यदि हम इसको स्क्वायर करते हैं, ठीक है। देखिए दोस्तों इसमें कुछ कुछ सवाल जो है गलत दिए हुए हैं। जैसे सोलह नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि 80 का 20 प्रतिशत क्या होगा। यदि हम 80 का 20 परसेंट निकालेंगे तो कितना आएगा, 16 आएगा। देख लीजिए 20 परसेंट मतलब बीस बटे सौ, तो बीस पचे सौ, ठीक है। अब यहाँ से सोलह पचे अस्सी, तो सोलह आएगा, तो यहाँ पे आंसर दिया है 25, यहाँ पर गलत होगा, यहाँ पर सोलह आंसर इज राइट होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, 40 किलो का आठ परसेंट क्या होगा, तो 40 का आठ परसेंट हम निकालते हैं तो कितना आएगा, तीन दशमलव दो के जी। चालीस का आठ परसेंट बोला है दोस्तों, ठीक है। तो एक जीरो से एक जीरो कट गया, ठीक है, दो दूना चार, दो पच्चीस दस, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, आठ दूना सोलह बटे पाँच, यदि हम इसको सॉल्व करते हैं पाँच तीन पंद्रह पॉइंट टू आएगा, तीन दशमलव दो के जी इसका आंसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं अठारह नंबर, बावन प्रतिशत को यानी बावन परसेंटेज को भिन्न में बदलिए। तो आसान है, यदि हम बावन परसेंटेज को भिन्न मतलब बटा, तो बावन को परसेंट को भिन्न में बदलना है तो आपको सिंपली कर सकते हो, इतना आसान है, ठीक है। इसको सॉल्व करने पर आएगा आपका आंसर सी, यानी कि तेरह बटे पच्चीस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं उन्नीस नंबर, जीरो दशमलव चार पाँच छः दशमलव भिन्न को प्रतिशत में बदल लें। यदि हम परसेंटेज की बात करते हैं तो जीरो दशमलव चार पाँच छः उसको प्रतिशत मतलब सौ, सौ से गुणा करना है, जो आएगा आपका आंसर जो है वो आएगा पैंतालीस दशमलव छः प्रतिशत। इसको गुणा करने पर पैंतालीस दशमलव छः प्रतिशत आएगा, करके देख सकते हैं, ठीक है। बीस नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, बोला x square plus six square, चौंसठ किसका स्क्वायर रूट है तो वो है आठ का, आठ एटी चौंसठ, answer number C is right. Next question की बात करते हैं इक्कीस नंबर, दशमलव संख्या पाँच सौ पचास दशमलव तीन सात का वर्गमूल क्या होगा, तो इसका वर्गमूल निकालना है, इसका वर्गमूल निकालने पर तेईस दशमलव चार छः आंसर आएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, बोला है कि वैल्यू फाइंड करना है, अंडर रूट एट माइनस अठारह under root minus two root two, इसका वैल्यू क्या होगा। देखो भाई टू रूट के टू रूट टू का वैल्यू आपको पता रहना चाहिए, तो होता क्या है एक दशमलव चार एक चार, ठीक है। सिंपली आप स्क्रीन पे देख सकते हो, ठीक है। देखो ये इसका सोल्यूशन क्या है, स्क्रीन पे आप देख सकते हो, ठीक है। तो इसका आंसर कितना आ रहा है, चार दशमलव दो दो चार is right, option number C is right, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, ये बहुत आसान सवाल है, पाइथागोरस प्रमेय से निकाल सकते हो। इसमें कर्ण दिया है, लंब दिया, आधार का वैल्यू पूछा है, ठीक है। तो पाइथागोरस पाइथागोरस प्रमेय का फॉर्मूला क्या होता है, कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। इस पर लगा दोगे तो आंसर आ जाएगा। तो आधार पूछा है तो कर्ण का स्क्वायर माइनस लंब का स्क्वायर होगा, तो जो आंसर आएगा तो सौ दस का स्क्वायर सौ माइनस छत्तीस, तो उसको घटाओगे तो चौंसठ आएगा। यदि चौंसठ आएगा तो इसका स्क्वायर कितना होगा, आठ। Option number A is right. Next question की बात करते हैं, उसी पर आधारित है, इसमें भी आधार पूछा हुआ है तो आप फाइंड कर सकते हो सिंपली हाइट पाइथागोरस प्रमेय से, तो इसका आंसर बारह आएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, यदि ए बी यानी कि आधार का वैल्यू सात है, ठीक है, और बी सी का वैल्यू पाँच है, तो कर्ण का मान पूछा, तो मैंने बोला पाइथागोरस प्रमेय यहाँ लगाइएगा, कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर होता है प्लस आधार का स्क्वायर, सिंपली कर सकते हो। तो यहाँ पर कर्ण का स्क्वायर पूछा है, कर्ण का मान पूछ रहा है, यानी ए सी का वैल्यू पूछ रहा है, तो लंब का स्क्वायर कितना होगा, सात के सात सात उनचास होगा, और पाँच का स्क्वायर पच्चीस होगा, उनचास प्लस पच्चीस कितना होगा, उसका स्क्वायर रूट निकालेंगे तो आप कितना आंसर आएगा, आएगा दोस्तों कितना आएगा, आठ दशमलव छः इज़ राइट, ठीक है, आठ दशमलव छः is right, option number B is right. Next question की बात करते हैं, इसमें क्या बोला है, यदि कास्टिंग के तांबे का वजन बयालीस दशमलव तीन किलोग्राम है और टीन का वजन दो दशमलव सात किलोग्राम है, तांबे का प्रतिशत जिसका मान पूछे उसका मान ऊपर रखेंगे, सिंपली कर सकते हो, कोई डाउट नहीं। इसमें क्या बोला है, तांबे का, तांबे का प्रतिशत कितना होगा, ठीक है, तो जिसका मान पूछे उसका मान ऊपर, तांबे का प्रतिशत पूछा है तो तांबे का प्रतिशत ज्ञात करने के लिए पहले चार बयालीस दशमलव तीन है किलोग्राम और दोनों को जोड़ देते हैं, बयालीस दशमलव तीन प्लस दो दशमलव सात को जोड़ेंगे और गुणे सौ कर देंगे। इस तरह सॉल्व करने पर इसका आंसर आ जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, यानी कि नाइन्टी फोर परसेंट, ठीक है, सॉल्व करके देख लीजिएगा। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं, यदि एक मोटरसाइकिल टायर को तीन सौ रुपये में बेचा जाता है, यदि उसे पच्चीस परसेंट का लाभ होता है तो खरीद मूल्य क्या होगा, ठीक है। ये क्वेश्चन देखिए थोड़ा गलत है, इसमें क्या है कि तीन सौ रुपये में बेचा जब पच्चीस परसेंट का लाभ हो तो खरीद मूल्य कितना होगा, इसका आंसर दोस्तों दो सौ चालीस दिया है, बट यहाँ पर पच्चीस परसेंट लाभ नहीं होगा, यहाँ पर बीस परसेंट होगा। तीन सौ का बीस परसेंट निकालेंगे, उसके बाद जो खरीद वैल्यू वैल्यू आएगा वही उसका आंसर होगा। यहाँ पर पच्चीस नहीं होगा दोस्तों, इसको सुधार कर लीजिएगा, यहाँ पर बीस परसेंट लाभ हो रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो दो सौ चालीस answer is right. Next question की बात करते हैं, क्वेश्चन समझिएगा, बोल रहा है क्या, अट्ठाईस नंबर अठारह दशमलव पाँच प्रतिशत मतलब बटे सौ को भिन्न में बदलें। यदि हम भिन्न में बदलते हैं तो क्या आएगा, जीरो दशमलव एक आठ पाँच, यानी कि option number A is right. Next question की बात करते हैं, मटेरियल साइंस से क्वेश्चन, इनमें से धातु कौन सी है? बहुत अच्छा सवाल है दोस्तों। तो धातु इसमें कौन सी है? पारा है, ग्रेफाइट है, पीतल है कि लोहा है? तो ग्रेफाइट जो है वो अधातु है, क्या है? नॉन मेटल। और सब ये पीतल हुआ, लोहा हुआ, ये मेटल के रूप में आते हैं, ठीक है। इनमें से किस धातु में प्रमुख सामग्री के रूप में लोहा होता है? तो लोहा जो जिसमें होता है, जो कि फेरस मेटल कहते हैं, उसे लोह धातु कहते हैं। लोहा जिसमें हो उसे कहते हैं फेरस मेटल, जिसमें लोहा ना हो वो नॉन फेरस मेटल होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं इकतीस नंबर, उस धातु का नाम क्या है जिसमें लोहा नहीं होता है? तो लोहा नहीं हो, अभी मैंने बताया जिसमें लोहा नहीं होता उसे कहते हैं नॉन फेरस मेटल, यानी कि अलोह धातु। Option number B is right. Next question की बात करते हैं बत्तीस नंबर क्या बोला है, निम्नलिखित में से कौन सा गुणधर्म धातु का यांत्रिक गुण है? ऐसा कौन सा धातु का प्रॉपर्टी होता है जिसमें यांत्रिक गुण का गुण होता है? ये होता है तन्यता, यानी कि ductility. Option number B is right. Next question की बात करते हैं, इनमें से भंगुर धातु कौन सी है? ऐसा कौन सा धातु है जो भंगुर की, भंगुर इसको पीटने पर टुकड़ों में विभाजित होता है उसे भंगुर धातु कहते हैं, उसे कास्ट आयरन, कास्ट आयरन और ये, ये भंगुर धातु है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस दोस्तों क्या बोला है, धातु के कौन सा यांत्रिक गुण एक कटने का उपकरण में लोचदार विरूपण के लिए प्रतिरोध प्रदान करती है? मतलब कोई चीज़ को हम काटते हैं तो वो क्या करता है, वो प्रतिरोध करता है, मतलब वो काटने का प्रतिरोध करता है, वो है क्या है प्रॉपर्टी का, वो कौन सा गुण है? हार्डनेस, यानी कठोरता। यदि हम कठोरता किसी चीज को करते हैं तो वो कठोर कठोरतापन किसी धातु को काटने का प्रतिरोध करेगा, ठीक है। Option number B is right था, सी इज़ राइट था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं पैंतीस नंबर, धातु की कौन सा गुण बिना फ्रैक्चर के अस्थायी विरूपण की गठन में सक्षम होती है? तो आपको ये बताना है कि ऐसा कौन सा धातु का प्रॉपर्टी होता है कि बिना फ्रैक्चर किए वो विरूप-, विरूपण कर सकता है, तो वो होता है दोस्तों टेनासिटी, ठीक है, tenacity. Option number B is right. Next question की बात करते हैं, धातु का, धातु की कौन सा गुण बल लगाने पर विरूपित तथा बल हटाने पर वापस अपने पूर्वावस्था में आ जाने की क्षमता रखती है? तो ये आपको पता होगा रबड़ में प्रत्यास्थता का गुण होता है, यदि हम उसको खींचेंगे एक छोर से दूसरे छोर की तरफ वो खींचा गया, फिर उसको छोड़ेंगे वो पुनः अपनी अवस्था में आ जाएगा। इसी गुण को हम क्या कहते हैं, प्रत्यास्था, ठीक है, यानी कि इलास्टिसिटी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं सैंतीस नंबर, इनमें से धातु की कौन सा गुण है जिसके धातु को गर्म करने पर पिघल जाती है? ऐसा धातु का कौन सा प्रॉपर्टी होता है जिसको हम गर्म करने पर वो क्या होता है, पिघल जाता है, वो होता है फ्यूजिबिलिटी, यानी कि गलनीयता, ठीक है, गलनीयता धातु का पिघला हुआ भाग को कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं अड़तीस नंबर, इनमें से किस धातु का उपयोग विद्युत बल्ब के फिलामेंट, बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया, जो विद्युत बल्ब होता है उसके जो फिलामेंट बनते हैं वो किस चीज़ का बना होता है? वो होता है टंगस्टन का, ठीक है, टंगस्टन का, ठीक है। Option number C is right. Next question की बात करते हैं उनतालीस नंबर, पीतल में कौन कौन सी मिश्र धातु होती है? यदि पीतल की बात करते हैं तो पीतल जो है वो किस चीज़ का मिश्रण का बना होता है ये पूछा गया है, तो कॉपर और जस्ता का मिश्रण होता है। Option number C is right, copper और जस्ता का मिश्रण होता है, कौन? पीतल। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, इनमें से कौन सा ढलवा लोहा की वेल्डिंग नहीं किया जाता है? तो भाई बताओ, तो ढलवा लोहा की वेल्डिंग नहीं किया जाता है, इसमें कौन सा वो ऑप्शन है बताओ? ये जो है गांठेदार ढलवा लोहा का हम लोग वेल्डिंग नहीं कर सकते हैं, ठीक है, कास्ट आयरन, ठीक है, न्यूडलर कास्ट आयरन, ठीक है। इकतालीस नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं, इनमें से किस धातु को फोर्ज्ड या जाली नहीं किया जाता, यानी कि हम उसको फोर्ज नहीं कर सकते, वो होता है मिश्र धातु इस्पात, सॉरी उसका ढलवा लोहा, यहाँ पर ढलवा लोहा दिया हुआ है तो ढलवा लोहा का हम लोग फोर्ज नहीं कर सकते, ये भंगूर भंगूर अवस्था में हो जाती है, ठीक है। Option number D is right. Next question की बात करते हैं, मशीनरी भागों की ढलाई बनाने के लिए किस धातु को व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है? ऐसा धातु का कौन सा प्रॉपर्टी होता है जिसे हम क्या करते हैं कि धातु का मशीनरी बना सकते हैं, तो वो होता है क्या? ऑप्शन नंबर ए, सॉरी एक मिनट, ठीक है, option number A is right है, ठीक है। मशीनरी भागों की ढलाई बनाने के लिए किस धातु को व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है, वो घुरसर ढलवा हुआ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्योंकि कंप्रेशन सह सकता है, यानी कि झटका को महसूस कर सकता है और कोई नहीं कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तिरालीस नंबर, लोहा अयस्क के पिग आयरन बनाने के लिए किस भट्टी का प्रयोग करते हैं? पिग आयरन सबसे खराब आयरन होता है। पिग आयरन को बनाने के लिए हम लोग ब्लास्ट फार्नेस का प्रयोग करते हैं। Option number C is right. Next question की बात करते हैं चौवालीस नंबर, ढलवा लोहा बनाने के लिए किस भट्टी का उपयोग किया जाता है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। यदि हम ढलवा लोहा का निर्माण करते हैं तो वो कुपोला यानी कि कपोला भट्टी होता है, उसमें ढलवा लोहा का निर्माण करते हैं। Option number A is right. पैंतालीस नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्न कार्बन स्टील का दूसरा नाम क्या है? तो what is the other name of low carbon steel? तो ऐसा दूसरा नाम कौन सा होता है? तो उसे कहते हैं माइल्ड स्टील। माइल्ड स्टील को वही क्या कहते हैं? लो कार्बन स्टील कहते हैं। Option number D is right. Next question की बात करते हैं, मध्यम कार्बन स्टील में कार्बन का प्रतिशत कितना होगा? यही पूछा होगा, मतलब कि मध्यम कार्बन स्टील में कार्बन का परसेंटेज कितना होता है, मीडियम कार्बन स्टील में कार्बन का परसेंटेज कितना होता है? तो वो होता है दोस्तों जीरो दशमलव दो पाँच से जीरो दशमलव पाँच परसेंट। कितना होता है? जीरो दशमलव दो पाँच से जीरो दशमलव पाँच परसेंट होता है, ठीक है। निम्न कार्बन स्टील में कार्बन का परसेंटेज क्या होता है, यानी कि लो कार्बन स्टील में कार्बन का कितना परसेंटेज होता है, तो वो जीरो दशमलव एक पाँच परसेंट से लेके जीरो दशमलव दो पाँच is right. Option number B is right, ठीक है। लो कार्बन स्टील की बात करेगा तो जीरो दशमलव एक पाँच परसेंट से लेके जीरो दशमलव दो पाँच सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, उच्च कार्बन, उच्च कार्बन स्टील में कार्बन का परसेंटेज कितना होता है? तो उच्च कार्बन परसेंटेज कार्बन में क्या होता है, कार्बन स्टील में कार्बन का परसेंटेज जीरो दशमलव पाँच जीरो से लेके एक दशमलव पाँच जीरो तक होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, एल्युमिनियम किसका अयस्क है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। एल्युमिनियम जो होता है बॉक्साइट का अयस्क है, ठीक है। बॉक्साइट के रूप में पहले होता है, फिर उसके एल्युमिनियम के रूप में देता है, ठीक है। तो ये बॉक्साइट का अयस्क होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, पचास नंबर धातु का वह गुण जिससे जिससे धातु को बिना टूटे तार के रूप में खींचा जा सकता है, तो वो धातु का कौन सा गुण है जिसे पीटने पर हम लोग तार के रूप में खींच सकते हैं? तो वह तन्यता, वो टूटता नहीं है। तन्यता का ऐसा प्रॉपर्टी हो तो वो टूटता नहीं है, ठीक है। Option number A is right. Next question की बात करते हैं, इक्यावन नंबर। इक्यावन नंबर क्या बोला, निम्नलिखित में से कौन सा एक कुचालक है? तो कुचालक कौन सा होता है? वो माइका, ठीक है, कुचालक के रूप में होता है माइका, ठीक है। धन्यवाद दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर जरूर करिएगा। हाँ ठीक है, बावन नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं। बावन नंबर क्वेश्चन क्या है, विद्युत केबल और नियंत्रण तारों के लिए इंसुलेटर के रूप में किस रबर का प्रयोग करते हैं? यदि हम विद्युत केबल का निर्माण करते हैं तो इंसुलेटर का प्रयोग हम सिलिकॉन का प्रयोग करते हैं। वहाँ पर क्या करेंगे, सिलिकॉन। जैसे आप स्विच विच देखे होंगे, विद्युत बोर्ड में जो स्विच लगे होते हैं वो सिलिकॉन के बने होते हैं। Option number C is right, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, स्थायी चुंबक बनाने के लिए किस मिश्र धातु का इस्पात का उपयोग किया जाता है? मतलब हम लोग को क्या करना है, ऐसा चुंबक बनाना है जो कि परमानेंट रहे, ठीक है। तो उसमें किस चीज़ का प्रयोग करेंगे, तो ये क्वेश्चन पूछा गया था। कोबाल्ट इस्पात, यानी कि कोबाल्ट इस्पात का प्रयोग करेंगे यदि हम स्थायी चुंबक बनाना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, इनमें से किस कुचालक का उपयोग ओवरहेड लाइनों में किया जाता है? तो ओवरहेड लाइनों में हम लोग पोर्सिलिन का प्रयोग करते हैं। किसका? पोर्सिलिन का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, स्विच बनाने के लिए किस कुचालक सामग्री का उपयोग करते हैं? वही क्वेश्चन फिर पूछ दिया। तो हम लोग स्विच बनाने के लिए जिस कुचालक का प्रयोग करते हैं उसे कहते हैं बेकेलाइट। क्या कहते हैं? बेकेलाइट, ठीक है, बेकेलाइट। सॉरी, वहाँ मैंने बोल दिया था कि, कि स्विच बनाने के लिए सिलिकॉन होता है, नहीं, यहाँ क्वेश्चन अलग था। यहाँ बोला है विद्युत लेपर और नियंत्रण तारों के लिए इंसुलेटर की बात कर रहा था, तो रूप में रबर का उपयोग जो करते हैं उसे वो सिलिकॉन का बना होता है, ठीक है। यहाँ पर सिलिकॉन सही है, लेकिन हम जो स्विच, स्विच की बात कर रहे थे वो स्विच जो है वो किस चीज़ का बना होता है, वो बना होता है बेकेलाइट की, जो यानी कि बोर्ड में जो स्विच लगे होते हैं वो बेकेलाइट का बना होता है, ये कंफर्म कर लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, प्रतिरोधक का वह गुण क्या है जो कि उच्च वोल्टेज के आने पर टूट जा, जाना चाहिए या पंचर हो जाना चाहिए? तो प्रतिरोधक का वो कौन सा गुण होता है? वो होता है परावैद्युत का गुण। परावैद्युत का गुण ये होता है कि वोल्टेज के आने से टूट जाना चाहिए, पंचर हो जाना चाहिए, ठीक है, उसे कहते हैं परावैद्युत का गुण। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, संतावन नंबर, किस मिश्र इस्पात का उपयोग कीमती उपकरण बनाने के लिए किया जाता है? ऐसा कौन सा <clears throat> इस्पात है जो कि कीमत ज़्यादा महंगा उपकरण बनाने के लिए होता है? वो इनवार स्टील। क्या होता है? इनवार स्टील, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात, लास्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों। बोला रेती को, रेती और कोल्ड छेनी बनाने के लिए किस स्टील का उपयोग किया जाता है? तो वो होता है उच्च कार्बन स्टील, यानी कि हाई कार्बन स्टील का प्रयोग करते हैं रेती यानी फाइल और छेनी बनाने के लिए, ठीक है। अगर आपको दोस्तों वीडियो ये पसंद आया तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा जिनका एग्जाम पड़ा हुआ है, ठीक है।